छत्तीसगढ़ उप स्वास्थ्य केंद्र स्तर पर राष्ट्रीय गुणवत्ता आश्वासन मानक प्रमाण पत्र हासिल करने वाला देश का चौथा राज्य बन गया है। केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने दुर्ग जिले के अमलेश्वर और रायपुर जिले के Nisda health and wellness centre उप स्वास्थ्य केंद्र के निरीक्षण और मूल्यांकन के बाद एनक्यूएएस प्रमाण पत्र जारी किया है। राज्य के संतावन शासकीय अस्पतालों को अब तक राष्ट्रीय गुणवत्ता आश्वासन मानक प्रमाण पत्र से नवाजा जा चुका है। इनमें 10 जिला अस्पताल, 7 सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र, 26 प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र, 12 शहरी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र और दो उप स्वास्थ्य केंद्र शामिल हैं। राष्ट्रीय गुणवत्ता आश्वासन मानक सर्टिफिकेशन का उद्देश्य अस्पतालों की सुविधाओं को सुदृढ़ करते हुए आम जनता तक गुणवत्तापूर्ण स्वास्थ्य सुविधा पहुंचाना है। केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा सेवा प्रदायगी, मरीज संतुष्टि, क्लिनिकल सर्विसेज, इनपुट, संक्रमण नियंत्रण, सपोर्ट सर्विसेज, गुणवत्तापूर्ण प्रबंध, आउटपुट जैसे मानकों की गुणवत्ता का मूल्यांकन किया जाता है। मूल्यांकन में खरा उतरने वाले अस्पतालों को ही मंत्रालय द्वारा गुणवत्ता प्रमाण पत्र जारी किया जाता है। भारत सरकार के आयुष्मान भारत योजना के तहत लोगों को बेहतर चिकित्सा सुविधा मुहैया कराने के मकसद से हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर संचालित किए जा रहे हैं। अमलेश्वर के वेलनेस सेंटर को पुरस्कार के बाद अब तीन साल तक केंद्रीय सहायता मिलेगी, जिससे यहाँ बुनियादी स्वास्थ्य सुविधाओं में और भी मजबूती आएगी। इस संबंध में अधिक जानकारी देते हुए पाटन के बीएमओ डॉक्टर आशीष शर्मा ने बताया कि वेलनेस सेंटर में केंद्र सरकार के मानकों के अनुरूप 12 तरह की चिकित्सा सुविधाएँ मरीजों को उपलब्ध कराई जा रही हैं।
Health and wellness centre Bharat सरकार द्वारा उप स्वास्थ्य केंद्रों को अपग्रेड कर उन्हें प्राइमरी हेल्थ केयर की सर्विस को नज़दीक से जोड़ने का ये योजना है। इसके तहत यहाँ पे अमलेश्वर में लोगों की स्क्रीनिंग कर जांच की जा रही है। सरकार द्वारा बनाए गए विभिन्न 12 प्रकार की सुविधाएँ इस हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर में उपलब्ध हैं। राष्ट्रीय स्तर पर अभी जुलाई महीने में असेसमेंट हुआ था, जिसमें भारत सरकार के एम्पेनल असेसर द्वारा यहाँ का असेसमेंट किया गया और हाल ही में घोषणा हुई है कि इस हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर को गुणवत्ता आश्वासन सर्टिफिकेट जारी किया गया है। यह इस क्षेत्र के लिए बहुत बड़ी उपलब्धि है और छत्तीसगढ़ राज्य का ये पहला उप स्वास्थ्य केंद्र है जिसको राष्ट्रीय गुणवत्ता आश्वासन प्रमाण पत्र मिला है। इसके साथ साथ निस्दा को भी मिला है। पीछे वजह ये रही कि यहाँ पर सामुदायिक गतिविधियाँ, लोग यहाँ पे अपने ही सेंटर को खुद आगे बढ़ाना, विकास करने में सहयोग कर रहे हैं। ग्राम पंचायत यहाँ पर बाउंड्री वॉल और प्लांटेशन वगैरह के लिए सहयोग किया है। लोग यहाँ पर, बुजुर्ग लोग यहाँ पे क्लब बनाकर यहाँ की गतिविधियों में शामिल रहते हैं, योगा करते हैं एवं अन्य प्रकार की वेलनेस गतिविधियाँ भी उनके द्वारा की जाती हैं।
वहीं यहाँ आने वाले मरीजों ने बताया कि वेलनेस सेंटर के खुल जाने से उन्हें बहुत राहत है।
सुरेश कुमार केसरवानी पहले झीट और रायपुर जाते थे, बहुत लोग जाते थे। यहाँ खुल जाने के बाद यहाँ जाँच करा रहे हैं, यहाँ कुछ बहुत कुछ ठीक है तबीयत और यहीं आ रहे हैं हम लोग। सीधा अच्छा है यहाँ पहले झीट जाते थे, पहले रायपुर जाते थे, अब कहीं जाना नहीं पड़ता है।
मोर नाम केसर साहू है भोथली के।
गौरतलब है कि अब वेलनेस सेंटर में सुविधाओं में बढ़ोतरी होने से मरीजों की संख्या और बढ़ने की उम्मीद है।